प्लीज सब्सक्राइब तो आर चानल और प्रेस्ट वेल वेटन पॉर लेटेस्ट एद्युकेशनल वीडियोगे तमिगेल्ला स्वागता नानु डॉक्टर आर्वी चिटकुपी ग्लासिक केस मत्व आये स्टेडी सर्कल धारवादनेली इतिहास विशेवन्नो बोधस्ता विद्ध्यार्थिकले भारत द वास्तु शिल्पवन्नो नाव गमनेसितरे वंदु वैशिष्टे एंदरे इले नम्म भारत दली बेर बेरे तरद वास्तु शिल्पवन्नो बेळदवे आवो बवद्ध वास्तु शिल्पवन्नो नाव नोडिदरे विशेश्वागी नाव आधरल्लू करनाटक दल्ली बरुवंता देवालेगल नाव नोडिदेरे उब्बुशिले कलेगागी बास रिलीफ स्कल्प्चर्स नं थेड़तारे इगलिश्नली उब्बुशिले कलेगागी बाल प्रसिद्ध वागी वे अदो बदामी गुहेगल आगीर बोदो बदामी चालुक्यर कालत बदामी गुहेगल भाल प्रसिद्ध वागी वे इशिल्प कलेगागी मुंदे बंद अंता ये वंद कल्यानी चालुक्यर आगेर बोदू अत्वा इले होईसलरु विजयनगर आगेर बोदू विबिन्न तरद शिल्पकलेगल आगेर आगेर बोदू रामायन द शिल्पकलेगल आगेर आगेर बोदू Our social themes are also sculptured in the temples. इद नम हें नम हिंदु देवाले जन्न आकर्षितव वागे माडलो वू शुंदरवागे काणयो इरीत्यागर शिल्पकलेगल अंते इकाट्तिद्दध. इदरल्ली विशेशिवागी नाव गमनहरसबेकंदरे, अदु होईसलल कालद देवालेगळु इले, अधर द मुख्य आकर्शनेंदरे, शिलाबालिका शिल्पकलिगळागीवे। शिलाबालिकास इन्द होईसला टेम्पल्स, they are the most attractive part of the temple, here the होईसला अर्किटेक्च्चर, होईसला वास्थुशिल्पद अत्यंत आकर्शनेंदरे, शिलाबालिकेर विग्रगळु, इदु के वंध हिननलियागी, हागाधरे, होईसलारे इदन प्रारम मडिद र सिलाबालिके विग्रगळन ने क्यत्त्तूवदू, इदके उत्र येनि देंदरें, इले भारत दल्ली ए करनाटक दल्ली वास्तु शिल्पदली शिलाबालिकेर विग्रगळन ने क्यत्त्तूवदू, अत्वा अधुके मदनिका विग्रगळन थेले कुड़ करीतार, it is also called as मदनिका फिगर शिलाबालिकास और मदनिकास, इदन क्यत्तूद प्रारंबागे दो बदामी चालुकेर काला देंद, it started from the days of बदामी चालुकेर, अधुके उधरने नाव नोडबे कांदर है, बदामी यली रुवंता मूर्ने घुयली, in the third cave of बदामी, you can notice here the beginning of these मदनिका sculptures, मदनिका शिल्पकले ये वंदू विग्रकलन नाव कानुवदो अले बदामी या मूर्ने गुवांत्र देवाले दल्ली, this is here the beginning, इदो अल्ली दा प्रारंबा वागित्तू, मुंदे नाव नोड़तिवी अधना होईसलर कालदली, सुन्दर वागी अधना ये वंदू क्य अधे बदामी चालकेर कालदली नाव नोड़तिवी बड़सलादंता शिले ये इनिदे अधो मरऴ शिले आगिदे, the sandstone is used, so sandstone you cannot have that minute carvings, आ सूक्षिम क्यत्तने क्या इले कंड़ बरोधिल, आधरे होईसलर कालदली बड़सलादंता बड़प शिले ये इनिदे, सिस्ट what we have got, we can have the minute carving, सूक्ष्म क्यत्तने साध्यागिए, अधरे के प्रती वंदु, अले आभरणगलन नाव नोड़िदिरे, आ शिलाबालिकेर धरिसदंता आभरणगल उड़ुपगलन नाव गमिनिसदे इस्टु सूक्ष्म वागि क्यत्ति आरे, आष्टु सूक्ष्म थे नम अधरली, इले, मुख्य आकर्शन आगिदे, बेलूरू, हलेबीडू, मत्तु सोमनात्पूर देवालेगलली, इस्टिलाबालिके विग्रगलन नाव कानबोदु, सो मोस्ट अफ्ट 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 अफ्टेम्पल्स, विच वेरी फेमस, बेलूर, हलेबीड, आणड सोमन अफ्ट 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 अफ विग्रगलन नाव नोड़ बोदु। वाग दरे इस शिलाबालिकेर विग्रगलन इदनन चेत्तिधनत शिल्पीगल यारागिद्धरें अधरे आवईसल देवालेगलन चेत्तिधनत शिल्पीगल इदन कूड़ाइव निर्मिसित दारे अल्ले नाव नूड़तिवी। अधरो हैसल देवालेगल जक्कनाचारयर केत्तिधनत शिल्पीगल अधर कूड़ दासोजान थेलबाग्त दासोजा, मल्लितम्म, मल्लोज इले डक्कन आच्यारे अधरो हैसल देवालेगलन नाव नूड़िदरे अल्ली कानुवंत विविध मधनिका विग्रगल आव अधनन नाव इले नूड़ोन इनन्यदो विषय अश्यान पेट्टकोड़ इदना समने वेगलिस नली ब्रेकेट्ट फिगरस आण थेले करियोदो इदना नीवं वंध ब्रेकेट्ट्न ़ 1 रिनडोड़िधने रिन्ट नोड़ितर कले इधे, so this is one saying. इन्न नों द न गम्मन सिदेर, इद के ब्रैकेट तन थेल आक बरा इले बढ़सतार, इन ना ब्रैकेट पथना, इन्न न नडवे अधन उंद मेलभागद लिए न इन न नुडथना, ऑड न ड्रैकेट आगे ध्याद, that is connecting, it is connecting the ceiling and the pillar. अधिक्के कुड अधना क्यलोवर ब्रेकट्ट फिगर अन्थेड़तर अधना पूर्ण वागी निए पूर्ण वागी निए इधनन अधने गवागी इधनन अधने इवालेदली बुर्वंता इवंदो मदनिका विग्रहगल हागदर इधनके इले ereyeो मोडल्स है रागेदर रू, वू वेर पूर्ण वभी रागादर रू, अजो काल्पनीक रागेदर, इटले इनन्ने इमेजनरी इननल इना मजनरी अल्ला, थेर ले मेंधने इपूर्ण अधनी cowboy है पूर्ण वागादर्ण, मेनली इनन्न मदनिका विग्रहग़टर अन्ने विष्टुवर्धनन नमडदी आधन्ता शांतले कुड़ अवल कुड़ नर्तने लिए साकस्टो इले प्रसिद्ध आगि दड़ु कि अवल कुड़ा इले शिलाबालिके विग्रगल आथ आधनन मुदै बंदागा आविश्य वन्नौ उजब दो वंद नर्तकिया रूपदली शांतले एन्नु कुडा नाउन नोडबोदु। इदु अले बरुवन्ता इले बेलूरू हलेबेडू मत्तो सुम्नात्पूरदली इरुवन्ता मदनिका विग्रगल। इदन मदनलेद्दागी नीव नोड़िदरे केश विन्यास कोड़स्ता इरुवन्ता सुंदरियागिद्धाल। So, almost all these Madanika figures or Shilabalika figures are female figures. And they are very rich in ornaments. बाल सुंदरवादंता आभर्नगलन तोट्टिदारे. विविधत्तरदा आभर्नगलन नोडबोद। There are many scholars who have studied here the use of the different ornaments during the time of the Haisala period only based on these Shilabalika figures. You can see the beautiful ornaments which are grown here. आभर्नगलन नोडबोद। अथो हार आगर बोद। अत्वा इले संटपट्टी आगर बोद। अत्वा केशदमेले किरिटथा हागे आभर्नगलन तलेगे आभर्नवा आगर बोद। So, you can see the beautiful, you can see this mainly the anklets. इले कडगकलन नावन नोडबोद। That are the different here, mainly the here ornaments which are used by this. She is dressing her hair. केशवनन सरी कोडस्ता इरूवद, केशविन्यास कोडस्ता इरूवद, इदु सुंदरिय विग्रवागिद। अक्कपक्कदली आवर सेवकर अन्नु नावन नोडबोद। You can see the here servants, here mainly helping her. इले सेवकरो अवलिगे सहायकवागिद। इदु वंदु मदलेद्दागी बर्वांता इले विग्रवागिद। इरड़ने दागी भाल प्रसिद्धवाद्ध द्यदो इदके दर्पन सुंदरियां थेड़िकरिया लागिद। It is called as the Dharpana Sundari. Dharpana अंधरे कनडे. कनडे ले आ सुंदरि तनन मुखवन नोडिकोलताइद। She is looking at the mirror, her face. So she has completed her decoration. आभर्नकलन यल्ला तट्टिदाले तनन अलंकारवन्न मुखिसी, तनन मुखवन्न नोडिकोलताइद। She is seeing how she is looking. After her full complete dressing, you can see the different ornaments. You can say this, mainly the hand-ecklets are breasts. In every sculpture you have got different ornaments. And today it is said for making these ornaments, these are mainly the models. It is a dancing, here mainly the posture. वोब नर्तकी दान्सर, so it is in a dancing posture and she is having a musical instrument in her hand, the small drum. वोण्द सन्न डमुरन, तान्सकाइल एटकोंड़, अवोल अधन नुडिस्ता माड़ता इरुवांता नृत्यता भंगी आगीदे, वोब नर्तकी भंगी आगीदे, इधना इले नाव नोड़तिवी आले बरुवांता देवालेगळले, इदो सोमनात्पूरदली उने इदे, हलेबिड़नली इदे, हागो बेलोर्दली कोड़ा इदे, अवो रिपिटेशन आगीवे, there is a lot of repetition in that, अधरले मुख्य भागी बरुवांता यावो शिल्पकलेगळीवे, अवनन इले आरस कोंडिदेने इले, इले नाव नोड़तिवी, इले अबब आधिवासि शुंदरी, she was a tribal girl, how you can identify the, mainly the decoration she has made, मुदले नाव नोड़तिरी आवर राजनर्थक्यर आगिद्धरी, इले रीथी यले इवन्द नाव नोड़तिरे, अवल आधिवासि आगिद्धरी, कैयल्ली वन्द चूरियन हिड़तिद्धरी, she is holding a knife or a dragon in her hand, इदो वब आधिवासिय सुंदरी, she is mainly a tribal girl, this is here one of the, here very beautiful sculpture what we have got in these temples there, the temple of here a tribal girl, मुंदे नाव नोड़ति, this is the most important one to have, here नृत्य भंगियली रुवा नृत्य क्यां थड़ति, so the dancer in a dancing posture, many scholars have identified this sculpture as the sculpture of Shantala Devi, विष्टुवर्धनन मड़धियादंत, Shantala इदा इदा आगिदे न्थेट, because Shantala was also well versed in the art of dance, नृत्य कले ली साकस्ट इले प्रविनला आगिद्धलो Shantala Devi, and you can hear mainly say that this is probably the queen, युवलो राणी आगिदले, उळुद नर्तिकेर नोडिदले, आवल आबर्न भाल भिन्नवागिदे, किरिटवन्न धरिसिद्धल, she is wearing a crown, usually a queen wears the crown, वोब राणी आगिरिटवन्न धरिसिद्धल, मत्तो इले विविधध थर्द आबर्न गल, कैयले नाव ओलेगळन नोड़ बोदू, अले बलेगळन नोड़ बोदू, युवलो राणी आगिदले, she is the queen Shantala, देर, नर्तिकेर भंगेली रुवान्त शान्तले, इले, कटारी हेड़द आगिदले, she is particularly a woman who is holding a dragger in there, and she is sharpening it, she is sharpening particularly a rod, we can say, वंद कट्टिके एनन आवल, ये वंद हरितवागी माड़ताई दाले न थेढ़ हेड़बोदू, this is the dragger, what you can see there, क्यलवर, इदन यावरित्यागी कुडागी वंद हेड़ितार एंदरे, अधन वंद कलमागी कुडा वंद बलसलागी दे, अधन वंद बरिताईरु वंथा, the writing, here mainly, the here sundari, or the writing woman we say there, आवंद बरिताईरु वंथा सुंदरी विग्रागी दे, क्यलवर वर हेड़ितारे, but most probably, it is mainly a knife, and where she is sharpening a wooden stick, वंद कटगे अन्न हरिता गोलस्ताई दाले तन्न ये वंद इले कठारी एंदागी, अधन के, कठारी हेड़ितांता सुंदरी, she is the woman who is holding the dragger, next, this is, सेवकी मुल्लन तेगिताईरु वंथा भंगी, so here you can imagine, this is what you have to appreciate, here the sculptures, आ शिल्पिन ये वंद नाव प्रस्षा से माड़बको, यावर रिति आगे अवन मुखद मेले भावनेगलन कट्टितान, the expressions he has given in the stone, you can imagine, so here, the lady, here is pricked with a thorn, अवल काले गे वंद मुल्लन नट्टिताईरु, अवल मुखवन नोडे, वंद रिति आले आ नववन न अनुबस ताईरु, she is facing that pain, and here we can find the servant, the maid is removing that throne, here, आले आ सेवके आ मुल्लन न तगिताईरु, she is removing the thorn, so you can see the expression, अदर मुखभावने न नोड़, आ आ नवव आखताईरु आवले, आ मुल्लन न तगिताईदागा, आ नोविन इले भावनेगलन न कोट्टिदाने मुखदमेले, इदो शिल्पी, यस्टो प्रविनन आगिदने हेलबोद, शिल्पी वंद अले प्रशाँ सेनन माडबोद, we can appreciate that, mainly the sculptor, how the expression has been given, so this is here, so when you see these sculptures, you should have here, so what should be the feeling you should get from the inside, here you can see that, here she is feeling the pain, so you can easily understand from her face, this is another posture of a, here mainly a dancer, she is in a dancing position, आ भंगियली तर नित्य भंगियली रुवन्त, अले यवन्द बधियली नोड़ताई दाले, she is not facing here, mainly the front, she is saying at the side, and it is one of the posture of the dance, अद नर्तने था वंद भंगियागिदे यंथे हेड़लागिदे, next, this is another very interesting aspect, you can see, here mainly, the woman holding a bow and an arrow, इले आ वंद बिल्लन, आ बत्तलके लिरूवन्त, बिल्लन तगिताई दाले, she is removing the arrow, and this is the bow, what we have got, बिल्लु बान हिडदंत सुंदर्यां थेड़लागिदे, it is, she is holding the bow and arrow, so she is removing that arrow, to be put it in the bow, so that is what you can see, this is the posture, you can see the different, again the ornaments, one ornament differs from another ornament, वंद आभरन इनन्द आभरन दिन्दाद भालब्भिन्न वागिदे, विविद थर्द आभरन गलन नाव नोड़बूदे, it is the most interesting aspect, you have to see those, mainly the ornaments, costumes worn by these beautiful sculptures, this is another, कोललो हीडद सुंदरियागिदे, so woman is holding a flute, कोललानन लुड़दा ऑन्द आभरन्त सुंदरियं, कोललानन उड़स्था इरु वंत सुंदरियाँ थेड़बूदू, so these are particularly, when the dance is going on, there are musicians, so what we can say, women were also well versed in the art of music, स्थिरीयर कोड, अल्ले, आ संगीत कले अले अवर अध्धेन माडिदिरो अवर अधन तिल्दुकोंडिदिरो अधर भग्य साकस्टो अवर गे ध्यान इत्तन थेळलो हिंता शिल्पकलेगल नमगे सहायकवा गिरतावे such sculptures are very important. So, the woman playing the flute. आए संगीत ये रिति यागि आवो अले बेरे-बेरे संगीत वनन नुडश्था इरुवान्था वाध्यगलन बेरे-बेरे वाध्यगलन बेरे-बेरे वाध्यगलन नाव नोडबोदु. We can also understand what type of they… mainly the musical instruments were used. आ समेदली यावथरद संगीत वाध्यकलन बलस्ता आइधरो, अधन कूड़ा नाव इले हड़बोदु। This is here what we can see, she is holding a flute, अवल कुड़लन हिडदान्ता वंदु सुंदरी. The woman she is talking to a bird, अवल कई मेले वंदु इले पक्षी कुथिदे, आ पक्षी मत्तो आ सुंदरी नडवे, अधनन नाव इले नोडबोदु। A bird is sitting on her, mainly the hand there, इदने शिल्पकले ओन सुल्प बिन्न वागी कुड़ा बेर बेर कड़े अधनना नाव नोडबोदु। Like this is another one, we have got, where you can see again that bird is sitting here, इले कुड़ा मत्ते आ पक्षी कुथिद। So, पक्षी कुड़ा इले कुड़ा मात्नाड़तार वंतसुंद।। So, here she has folded the hands and the bird is sitting here, this is another, here the sculpture what we have got. This is very clearly you can see, इले मुँभागदा, कई मुँभागदा, अधरे बेरलगळ मेले आ पक्षी कुथिद। So, that mainly the bird is sitting on the mainly fingers, बेरलगळ मेले, इले इदु वरेगो, इले नोडिद। She is particularly here talking to that bird. These are the sculptures what we can notice. The theme is one, but the postures are very different. विशे वंदे इदे पक्षी कुड़ा मात्नाड़ वंतसुंद। आधरे विविधा भंगी यल्ली नाओ अधना नोडबाओद। This is another musical instrument holding, here, Sangeetha Vaadhyya Heidata Sundari. She is holding a particularly musical instrument, which is identified as a Veena. अधर वंद। Veena यागिदे यन थेले, हिलागिदे, अधरे के Sangeetha Vaadhyya Vaadhyanta Veena यन नुडुस्ता यरुवंता सुंदरी यागिद्धालिव। This is another, you can, these are all the women, music here, mainly they are giving the music to the dance. अधरे निरिथ्या निडुता यदे, अधरे संगीतवण नीडुता यरुवंता, इले, इवंद। कलाविदर, इले, शिल्पकलेगलन नाओ नोडबाओद। इले, आके डमरन्नु बरस्ता यदे, she is here beating the drums. So, this is the woman, डमरन्नु बरस्ता यरुवंता सुंधर्यांगिता हिद। So, what we can say is, mainly the most important thing is the musical instruments that are used. आ संगीत वाद्धिकल याव्याव आ समेदली बलिकेत्व, अधु नमके तिल्दबर्तत। The musical instruments which were used during that period. This is, the sculptures help us to know it. This is another aspect. The first one you had seen, where she has completed her, mainly the decoration and she is seeing her face in the mirror. अधन निवा ले हिंदे गमनिसिद्धरी. अवल पूर्ण अलंकारवन्नु मुगिसे, अवल मुखवन्नु अले, आ दर्पन, कनडे ले नोडिकोल्ता यद। It is after the completion of the decoration, she is saying her face and she is applying to her forehead the kungkum. This is the last particularly what we have seen here in our, mainly the previous one, where she has completed it and this is in the process of completion. मदले दो, दर्पन सुंद्री आले नावन्नु अड़ती नेरवागे, अवले अला अलंकारवन्नु मुगिसे दाले, आदर ये ले, कोने हंत दली बंदी दाले तना अलंकार मुगिसलो. That is what we have got. And this is the last sculpture which we are taking. This is again, नृत्य भंगे ले रुवंता सुंद्री, दा, mainly a female dancer we can see. So these here, इले अकपक्कादले वाध्यवननु नुड़ताइदारे, इले दमरनु हिड़तु। So they are holding the drums and they are playing the drums and she is mainly the dancer. The musicians are playing. So like this, the Vaisala sculptures have got here such sculptures here called as the Madanika figures, Bracket figures or Shilabalikas. This is what we can hear, mainly notice in these three temples. So this is one of the most important characteristics of the Haisala architecture. Haisala vastu-shilpath, one of the most important characteristics of the Haisala vastu-shilpath, one of the most important characteristics of the Haisala vastu-shilpath. The Hindu architecture is totally different compared to the other architectures which I have developed in India. So this is one of the topics which I have taken for the discussion today in my video. Please subscribe to our channel and press the bell button for latest educational videos. Music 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 Music